नमस्कार भाइयों बहनों, मैं आपका Malhotra bhai crime की कहानी के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं।
पानीपत के चर्चित विनोद बराड़ा मर्डर केस में करीब ढाई साल बाद बड़ा खुलासा हुआ है। विनोद का मर्डर किसी विवाद में नहीं, बल्कि साजिश के तहत सुपारी देकर करवाया गया था। विनोद की पत्नी निधि ने अपने प्रेमी जिम ट्रेनर सुमित संग मिलकर वारदात को अंजाम दिलवाया था। खास बात यह है कि शादीशुदा औरत के प्यार में अंधे प्रेमी सुमित ने भाड़े के हत्यारे देव सुनार को एक लोडिंग गाड़ी खरीद कर दिलवाई ताकि विनोद को एक्सीडेंट में मारा जा सके। लेकिन प्लान ए सफल नहीं हुआ और सुपारी किलर एक्सीडेंट केस में जेल चला गया। इस दौरान आरोपी के बच्चों की फीस से लेकर घर का खर्च तक सुमित ने उठाया और फिर प्लान बी के तहत आरोपी को जमानत दिलवाई। लेकिन इस बार पिस्टल से गोली मारकर भाड़े के हत्यारे देव सुनार ने विनोद को मौत के घाट उतार डाला। पानीपत एसपी अजीत सिंह शेखावत ने बताया, वीरेंद्र पुत्र देसराज निवासी परमहंस कुटिया ने दिसंबर 2021 में पुलिस को एक शिकायत देकर बताया था कि उनका भतीजा विनोद बराड़ा शहर के सुखदेव नगर में एक कंप्यूटर सेंटर चलाता था। 5 अक्टूबर 2021 की शाम विनोद परमहंस कुटिया के गेट पर बैठा था। तभी एक पंजाब नंबर की गाड़ी के चालक ने विनोद को गाड़ी से सीधी टक्कर मार दी। विनोद की दोनों टांगें टूट गईं। उन्होंने थाना शहर में आरोपी गाड़ी चालक के खिलाफ केस दर्ज करवा दिया था। पुलिस ने गाड़ी के चालक आरोपी देव सुनार उर्फ दीपक निवासी भटिंडा पंजाब को गिरफ्तार कर लिया था। इसके करीब पंद्रह दिन बाद देव सुनार समझौते के लिए उनके पास आया। उन्होंने समझौता करने से मना कर दिया तो आरोपी अंजाम भुगतने की धमकी देकर चला गया। इसकी रंजिश रखते हुए आरोपी देव सुनार 15 दिसंबर 2021 को देसी पिस्तौल लेकर विनोद के घर पर आया और अंदर घुसकर दरवाजा बंद कर कुंडी लगा ली। कमर और सिर में गोली मार दी। यह देख विनोद की पत्नी ने शोर मचाया तो वीरेंद्र सहायता के लिए पड्डी होसी के साथ विनोद के घर पहुंचा। उन्होंने दरवाजा खोलने की कोशिश की, दरवाजा नहीं खुला। खिड़की से देखा आरोपी देव सुनार ने विनोद को बेड से नीचे गिराकर पिस्तौल से कमर और सिर में गोली मार दी। उन्होंने आरोपी देव सुनार को मौके पर ही काबू कर पुलिस के हवाले कर दिया था और खून से लथपथ भतीजे विनोद को अग्रसेन हॉस्पिटल लेकर गए थे। वहां डॉक्टर ने विनोद को मृत घोषित कर दिया। वीरेंद्र की शिकायत पर थाना शहर में अभियोग दर्ज कर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई थी। ऑस्ट्रेलिया से आया एक मैसेज और पूरे केस की दिशा बदली। पुलिस कप्तान अजीत सिंह शेखावत ने आगे बताया कि आरोपी देव सुनार पानीपत जेल बंद था।
पुलिस की ओर से कोर्ट में चालान पेश किया जा चुका था और मामला ट्रायल पर था। इसी बीच बीते दिनों पहले मृतक विनोद बराड़ा के भाई का व्हाट्सएप पर एक मैसेज आया। ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले भाई ने मामले में अन्य आरोपियों की संलिप्तता होने का संदेह जताया। निधि करती थी सुमित से बातचीत। एसपी ने इसको गंभीरता से लेते हुए सीआईए थ्री प्रभारी इंस्पेक्टर दीपक कुमार को जांच की जिम्मेदारी सौंपी। सीआईए थ्री पुलिस टीम ने फाइल का दोबारा के गहनता से अध्ययन किया और कोर्ट से अनुमति लेकर दोबारा से जांच शुरू की। इस दौरान सामने आया कि आरोपी देव सुनार की सुमित नाम के युवक के साथ बातचीत होती थी और सुमित की मृतक विनोद बराड़ा की पत्नी निधि से काफी बातचीत होनी पाई। पति विनोद संघ निधि, आरोपी देव सुनार और आरोपी प्रेमी सुमित सुमिन ने अपना गुनाह कबूला। पुलिस टीम ने 7 जून को आरोपी सुमित उर्फ बंटू निवासी गोहाना को सेक्टर 11-12 की मार्केट से गिरफ्तार कर पूछताछ की तो आरोपी ने अपना गुनाह स्वीकार लिया। गहनता से पूछताछ करने के लिए पुलिस ने 7 जून को आरोपी समित उर्फ बंटू को कोर्ट में पेश किया, जहां से उसे सात दिन के पुलिस रिमांड पर हासिल किया। जिम में निधि को हुआ ट्रेनर सुमित से प्यार। रिमांड के दौरान पूछताछ में आरोपी सुमित उर्फ बंटू ने पुलिस को बताया, साल 2021 में वह पानीपत की एक जिम में ट्रेनिंग देता था। विनोद की पत्नी निधि भी वहां एक्सरसाइज करने के लिए आती थी। इसी दौरान दोनों की दोस्ती हो गई। दोनों आपस में काफी बातचीत करते थे। विनोद को उन दोनों के बारे में पता चला गया तो उसकी एक दो बार कहां सुनी भी हुई। विनोद घर पर अपनी पत्नी निधि के साथ भी झगड़ा करने लगा। बाद में उसने और निधि ने विनोद की एक्सीडेंट में हत्या करवाने की साजिश रची। पति विनोद संग पत्नी निधि। File photo. दस लाख रुपए और घर खर्च पर देव को किया तैयार। एसपी अजीत सिंह शेखावत ने बताया। पूछताछ में आरोपी सुमित उर्फ बंटू ने बताया, वह जानकार ट्रक ड्राइवर देव सुनार उर्फ दीपक निवासी भटिंडा से मिला और उसको 10 लाख रुपए नकद और घर का सारा खर्च देने का प्रलोभन देकर वारदात को अंजाम देने के लिए तैयार किया। टक्कर मारकर टांगे तोड़ डाली, लेकिन विनोद बच गया। सुमित ने देव सुनार को पंजाब नंबर की एक लोडिंग पिकअप गाड़ी दिलवाई। देव सुनार ने 5 अक्टूबर 2021 को जान से मारने की नीयत से उक्त गाड़ी से सीधी टक्कर मारकर विनोद का एक्सीडेंट कर दिया। एक्सीडेंट में विनोद की मौत नहीं हुई तो बाद में दोनों ने पिस्तौल से विनोद को मरवाने का प्लान बनाया। देव सुनार की जेल से जमानत करवाई और उसको दोबारा से तैयार कर अवैध हथियार उपलब्ध करवा माफी मांगने के बहाने विनोद बराड़ा के घर भेजा। इसके बाद 15 दिसंबर 2021 को देव सुनार ने घर में घुसकर पिस्तौल से विनोद बराड़ा की गोली मारकर हत्या कर दी।
विनोद की हत्या के बाद पुलिस गिरफ्त में आरोपी शूटर देव सुनार। जेल में बंद आरोपी को जमानत दिलवाई। आरोपी सुमित उर्फ बंटू जेल में बंद देव सुनार के केस और घर पर परिवार का पूरा खर्च खुद दे रहा था। प्लान के अनुसार निधि।